नमस्कार, मैं शीतल पी सिंह, Satya Hindi dot com पर आपका स्वागत है। कल महात्मा गांधी जी के डेढ़ सौवें जन्म दिवस के अवसर पर हमारे प्रधानमंत्री जी ने घोषणा की कि देश में अब खुले में शौच करने का जो गांवों में था हमारे यहाँ, वो उन्होंने पिछले पाँच सालों में ख़त्म कर दिया है। उन्होंने बताया कि ग्यारह करोड़ उन्होंने शौचालय बनवाए इस दौरान, और उसकी वजह से हमारे ग्रामीण भारत में, जो ग्रामीण महासागर है भारत का, आबादी का भी पैंसठ फीसदी से ज़्यादा लोग वहाँ रहते हैं और वहाँ कोई खुले में शौच नहीं करता। और उन्होंने अपनी काफ़ी पीठ ठोकी, अपनी सरकार की पीठ ठोकी। इसके पहले वो अमेरिका गए थे जब अभी यूनाइटेड नेशंस में भाषण वाले मामले में, तो उस दौरान उन्हें एक बहुत बड़े एनजीओ ने, जो अमेरिका का और विश्व का बहुत प्रसिद्ध है, Bill and Melinda Gates Foundation, उसने उनको इस काम के लिए पुरस्कार भी दिया था। तो कुल मिला जुला के इसका एक बहुत बड़ा मेगा शो हुआ ये और मेगा ऐलान हुआ। इसके पहले 2017 में हरियाणा राज्य ने ये घोषणा कर दी थी कि उनके यहाँ भी अब ओपन डिफिकेशन जो है, खुले में शौच, वो अब ख़त्म हो गया है। तो एक ऐसे समय में जब हम देख रहे हैं कि पटना हुआ, बनारस हुआ, ये सब अतिवृष्टि के दौर में पानी की निकासी का सिस्टम ठीक न होने की वजह से डूबे हुए हैं। पानी बंद भी हो जा रहा है, फिर भी शहरों से पानी नहीं निकल पा रहा है, क्योंकि उन सारे नाले जो उनको निकासी के लिए होते हैं वो सब काम ही नहीं कर रहे हैं, सब में मिट्टी जमी हुई है और कूड़ा जमा हुआ है। और ऐसे समय में जब हम जानते हैं कि हमारी योजनाओं की असलियत ये है कि एक समय तो एक प्रधानमंत्री कहा करते थे कि जो हम भेजते हैं सौ रुपया, वो नीचे वो दस या पंद्रह रुपये पहुंचता है, पचासी रुपये इधर से उधर हो जाता है। तो उसमें मोदी जी का ये दावा जो है उसको देखने की ज़रूरत है। तो मैंने थोड़ा सा इसके पहले कि मैं गूगल करता और और खोजबीन करता, मैंने एक सिंपल एक काम किया कि मैंने एक फेसबुक पोस्ट डाली सुबह, इसको करने से पहले सोचा। जो लोग मुझे फेसबुक पर पढ़ते हैं, जिनको मैं पढ़ता हूँ, उनके बीच मैंने कहा एक छोटी मोटी जानकारी दें, लें और उनसे और आप लोगों तक दें। मैंने उनसे पूछा कि आप लोग जो लोग गांव से जुड़े हैं और अगर आजकल गांव के आसपास हैं, गांव में जाते हैं, गांव से परिचित हैं, तो ज़रा अपने गांव का हाल बताइए कि वहाँ इस पूरे अभियान का क्या असर हुआ है। मेरे पास चालीस पचास जवाब आए हैं, उसमें से कुछ मैं पढ़ दे रहा हूँ। कोई अयोध्या के राधेश्याम है, तो ये जनाब लिखते हैं कि ये इनके गांव का नाम है रनापुर, तहसील है मिल्कीपुर और ज़िला है अयोध्या। ये कहते हैं कि इनके गांव में तो कोई शौचालय नहीं बना। अब हो सकता है भाई, पता नहीं, लेकिन ये अपवाद हो सकता है, इनका ये कहना है।
आशीष कुमार कहते हैं कि काम तो हुआ है, अभूतपूर्व हुआ है, लेकिन 80 परसेंट अभी पूरा नहीं हुआ है। असरार खान कह रहे हैं, ये सुल्तानपुर के मेरे जनपद के निवासी हैं, अभी गांव ही गए थे, के पेरेंट्स और मदर वगैरह अभी वहीं रहती हैं, परिवार रहता है, अभी गांव में थे कुछ दिन पहले ही। ये कह रहे हैं कि करीब 35 परसेंट आबादी अभी भी खुले में शौच कर रही है और यहाँ तक कि राजधानी दिल्ली के बहुत से गरीब इलाके और आसपास के जो एनसीआर के इलाके हैं उनमें भी बहुत सारे लोग रेलवे लाइनों के किनारे और झाड़ियों वगैरह में शौच करते हुए मिलते हैं। इन्होंने आशुतोष पांडे हैं, वो लिख रहे हैं कि भाई ये बने तो हैं गरीबों के इज्जत घर, लेकिन इनमें मल निकासी की कोई व्यवस्था नहीं है, इसलिए ये बड़ी जल्दी भर जाने के बाद यूजलेस होते जा रहे हैं। पवन कुमार लिख रहे हैं, मैंने इनसे पूछा कि भाई आप अपना गांव वगैरह का नाम बताइए, तो इन्होंने अभी नारनौल हरियाणा के हैं ये, और ये कह रहे हैं कि ये शौचालय बने तो हैं लेकिन इनसे सड़ांध और बदबू का नया रिकॉर्ड बन रहा है, जिससे बहुत सारे लोग विमुख हो रहे हैं इनमें जाने से, और फिर वो खेतों की ओर लौट गए हैं। इसी तरह से एसपीएस राजन लिख रहे हैं कि हरिजन और आदिवासी बस्तियों में जो शौचालय बने वो भ्रष्टाचार की वजह से ऐसे बने कि उनकी उम्र नहीं थी, वो बने, कागज़ पे बने, फ़ोटो खिंचा, उसका पैसा भुगतान हो गया, उसमें सब खा पी लिया लोगों ने, बहुत जगह वो नष्ट हो गए या दूसरे कामों में प्रयोग हो रहे हैं, शौच के लिए प्रयोग नहीं हो रहे हैं। तो इस तरह की सूचनाएं आई बहुत सारे लोगों की। जितेंद्र नारायण ने लिखा, ये समस्तीपुर के हैं और इनके जहाँ ये रहते हैं बगल में धर्मपुर गांव है मूसापुर पंचायत में। तो ये कह रहे हैं कि इसमें बारह हज़ार रुपये मिलते थे, जिसमें से दो हज़ार रुपये दलाली में चले गए, जो दस हज़ार रुपये मिले उसमें आदमी ने बनवाया टेढ़ा मेढ़ा करके, लेकिन ज़्यादातर लोग अभी भी बाहर जा रहे हैं इनके यहाँ। ये धर्मपुर मूसापुर पंचायत का गांव है समस्तीपुर ज़िले में, ये लिख रहे हैं। मऊ के रतनपुरा में तो एक भी सरकारी सहायता से नहीं बना है, ये विनोद केशव लिख रहे हैं। ऐसा नहीं है कि ये सारी बातें सच होंगी, हो सकता है ये आलोचनात्मक टिप्पणियाँ ज़्यादा आ रही हों, लेकिन ये बातें भी हैं और इन्होंने गांव पता वगैरह दिया है। एक कोई सत्यम मिश्रा है, वो ये कह रहे हैं कि भाई सरकार को रतनपुरा इटैली अतरौल पांडे मार्ग पर भेज दिया जाए, बिना गमछा रुमाल के चले जाएं तो रिकॉर्ड बन जाए। मतलब ऐसे शौचालय हैं लेकिन वो ए, लोगों की संख्या प्रयोग की वजह से, और उसमें अगला चरण यानी उनकी निकासी, ये जो मल इकट्ठा हो रहा है इसको निकालने का जो सिस्टम है अभी उसकी कहीं मैं उसके आंकड़ों पे बाद में आऊँगा, अभी तो उनकी मैं डिटेल्स पढ़ दे रहा हूँ। कोई जे के सिंह है सागर ज़िले के, मध्य प्रदेश के, वो कह रहे हैं अभी बहुत से लोग खुले इलाके में जाने को मजबूर है। यहीं से अशोकनगर तहसील ईशागढ़ मध्य प्रदेश से कोई राजवीर सिंह सोनू हैं, वो कह रहे हैं कि उनके गांव में चार शौचालय बने हैं सरकारी पैसों से, और ये झूठी रिपोर्ट लोग ऊपर भेज देते हैं, नीचे ऐसा नहीं है, बहुमत अभी भी उसी तरह से है जैसे था। कुछ लोग इनको चैलेंज भी कर रहे हैं। इनके गांव का नाम है सहसूती। इस तरह से बहुत सारी जो टिप्पणियां आई हैं, हो सकता है कि उसमें बहुत सारे लोग हों जो सरकार की आलोचना करना चाह रहे हैं इसलिए वो सब दे रहे हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि एकदम बिल्कुल कुछ नहीं हुआ है, बिल्कुल हुआ है। एक ये जो कहा गया है सरकार की ओर से कि 11 करोड़ हमने शौचालय बनाए हैं और कहीं कहा गया है 10 करोड़, इन दोनों में से कोई एक संख्या है। तो ये बने तो हैं, इनके लिए पैसा तो गया है और टेढ़े मेढ़े सूखे टाठे बने हैं ये, लेकिन इनके जहाँ तक प्रयोग का सवाल है उसको लेकर बड़ी भारी शंकाएं हैं। अब मैं जिम्मेदार स्टडीज़ की थोड़ी सी बात करूंगा। एक इंस्टीट्यूट है, research institute of compassionate economics, RICE करके, उसकी कोई संगीता व्यास है। उन्होंने बताया कि बिहार, मध्य प्रदेश, यूपी, राजस्थान, ये 2018 तक के निर्माण पर इनकी स्टडी की एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी। इन्होंने कहा कि बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान, जिन चार जगहों की इन्होंने स्टडी की, उन जगहों में आधे लोग अभी भी खुले में शौच कर रहे हैं। तो ये बने हैं, लेकिन इनका जो अमल का असर है वो ये है। अब मैं इसके बाद एक दूसरी चीज़ बताना चाहूँगा जो जानना ज़रूरी है और जो तकनीकी है, और उससे ये भ्रम ख़त्म होगा कि इस तरह की योजनाओं का जिनका बहुत प्रचार हो जाता है और जिससे बहुत सारे राजनेता ऐसे निष्कर्ष निकाल लेते हैं कि ये समस्या हल हो गई, लेकिन असलियत में क्या होता है, इसके लिए इसको जानना समझना ज़रूरी है। देखिए, हमारी जो एक अरब तीस करोड़ की आबादी है, एक सौ तीस करोड़, इसमें कुल साढ़े ग्यारह करोड़ ही लोग ऐसे हैं जो पूरी एक व्यवस्था से जुड़े हैं, यानी वो टॉयलेट में जाते हैं, वो टॉयलेट उनकी किसी सीवर लाइन से जाके जुड़ती है, सीवर लाइन कहीं मल निकासी यंत्र में सफाई के लिए जाती है और वहाँ से ये नदी में ठेली जाए, समुद्र में ठेली जाए या उसका कोई ट्रीटमेंट होके वो रीयूज़ कर ली जाए, उससे जुड़े हैं। ये तादाद हमारे देश में कुल साढ़े ग्यारह करोड़ लोगों की है। इसके बाद 28 करोड़ लोग ऐसे हैं जो इस तरह के मल निकासी सिस्टम से जुड़े हैं, जिसमें वो सीवर से तो नहीं जुड़े हैं, लेकिन वो व्यवस्था थोड़ी सी चाक चौबंद है, वो बड़े पिट्स बने हुए हैं, उसमें देर लगती है, 10-15 साल बाद वो पिट भर पाते हैं और फिर वो उसमें बहुत से लोग उसको खाद वगैरह में भी इस्तेमाल कर लेते हैं या वो दूसरे पिट बनवा लेते हैं उसके बाद, लेकिन वो शौचालयों में शौच के लिए जाते हैं। लेकिन 88 करोड़ आबादी, 88 करोड़, एक अरब तीस करोड़ में से 88 करोड़ आबादी ऐसी है जो इस खुले में शौच वाली व्यवस्था से जुड़ी हुई है।
उसको लाने के लिए ये योजना बनाई गई थी, ये काम किया गया था। इसके पहले भी ये योजनाएँ रही हैं, ऐसा नहीं कि ये पहली बार बनी है, जैसा बीजेपी के बहुत सारे प्रवक्ता दावा करते रहते हैं। इस बार बजट उनका ठीक था, ये बारह हज़ार रखा गया था पर शौचालय, पहले ये थोड़ा उससे काफ़ी कम था, कभी छः सात हज़ार तक था, कभी चार हज़ार भी था। और जैसे चार सा चार हज़ार से आठ हज़ार में भी नहीं बन पाते थे तो बारह हज़ार भी कोई सफिशिएंट बजट नहीं था, क्योंकि सिर्फ एक एक कमरा सा खड़ा कर लेना और उसमें दो सीट लगा देने से नहीं बात बनती है। बात बहुत सारी उसके साथ जुड़ी है। एक, उसमें पानी कहाँ से आएगा, पानी कितना आएगा, पानी का प्रबंध क्या होगा, दूसरे वो मल फिर आखिर में कहाँ जाएगा। तो ये दोनों चीज़ों का निदान अभी तक इस योजना में नहीं हुआ है बहुत सारी जगहों पर। इसीलिए नतीजा ये है कि मुख्यमंत्री हरियाणा घोषणा कर देते हैं और जब वायर की टीम, वायर पोर्टल की टीम उनके यहाँ उनके गांव में जाती है तो पाती है कि उनके गांव के बाहर बसे हुए सांसी लोग जो हैं उसी गांव में बाहर की तरफ गरीब लोग हैं, दलित ओबीसी में आते हैं, तो वो लोग जहाँ बसे हुए हैं वहाँ न तो शौचालय बने हैं, बल्कि वो जब पत्रकार उनके यहाँ गए तो उनको हाथ जोड़ने लगे कि हमारे शौचालय बनवा दीजिए। यानी लोगों में विलिंगनेस है, लेकिन सरकारी योजनाएं जो हैं वो कंप्लीट नहीं है और जो हमारा इम्प्लीमेंटेशन का तरीका सिस्टम का है उसको ठीक करने के लिए कोई जादू नहीं किया गया है। अब तक न जादू हो पाया है न जादू हो सकेगा। उसके लिए तो बहुत सारे फैसले लेने होंगे जो फैसले नहीं लिए गए हैं। जैसे भ्रष्टाचार ख़त्म करने का सवाल है, जब भ्रष्टाचार नहीं ख़त्म होगा तो आप बारह हज़ार देंगे, आठ हज़ार देंगे, दस हज़ार देंगे, पंद्रह हज़ार देंगे, उसमें ज़्यादातर हिस्सा भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ जाएगा। जो बचेगा लोगों के पास बहुत गरीबी है। हमारे देश में आप जानते हैं आधी आबादी बहुत ही गरीब है और जो है टोटल हमारा एवरेज पंद्रह सौ डॉलर सालाना है, यानी करीब एक लाख रुपए सालाना पे हमारा देश की इकोनॉमी का मतलब पर कैपिटा इनकम है। तो बहुत ही गरीबी है। तो ऐसी सूरत में अगर छोटे मोटे पैसे किसी सरकारी योजना में लोगों के पास आते हैं तो सबसे पहले उनकी दूसरी ज़रूरतें होती हैं जो उस पर ओवर पावर कर लेती हैं। लेकिन फिर भी मैं खुद अपने गांव से जुड़ा हुआ हूँ, रेगुलर आता जाता हूँ और मैं ये मानता हूँ कि जो शौचालय बने हैं उनमें स्त्रियों का जाने का प्रतिशत बढ़ा है, क्योंकि स्त्रियों के लिए एक बहुत भारी समस्या है कि वो कहाँ जाएं। दिन में बेचारी नहीं जा पाती, जो खुले में शौच की व्यवस्था उसमें वो आ, मतलब मुंह अंधेरे जाती हैं और फिर रात में जाती हैं, इंतज़ार करती हैं दिन डूबने का। क्योंकि अब आबादी के बढ़ने से जंगल और झाड़ियाँ वाड़ियाँ भी सब बहुत कम है, तो लोगों के लिए बड़ी मुश्किल है। ओपन डिफिकेशन एक बहुत बड़ा कष्ट है, स्त्रियों के लिए तो बहुत तकलीफ़ की स्थिति है। इसलिए ये अभियान बहुत ही अच्छा था, ये अभियान सफल होता बहुत अच्छा होता और सफल हो अभी भी ये कामना है, लेकिन उनको उनकी रियलिटीज़ के साथ हमें देखना होगा।
अब डाउन टू अर्थ नाम की मैगजीन ने इस पे काफ़ी अच्छा काम किया है और उन्होंने उन्हीं सवालों को उठाया जिनको मैंने आपको थोड़े आंकड़े में बताया। उन्होंने कहा कि जो 2015 में पहले राउंड के शौचालय बने थे उसमें 90 प्रतिशत या तो गिर गए हैं या टूट गए हैं या उनमें कोई दूसरा काम कर रहे हैं वो लोग, या उनमें शौच भर गया है। क्योंकि हमारी 70 परसेंट सॉइल ऐसी है जिसमें पानी रुक जाता है और 30 परसेंट ही ऐसी है जिसमें पानी ज़्यादा डीप जाता है, तो 70 परसेंट एरिया में वहाँ दो तीन साल में वो मल से भर जाता है। अगर दो तीन साल नॉर्मल चले तब, वरना वो उसके पहले ही भर जाएगा। और एक बार भर जाएगा तो लोग जाहिर है कि कहीं बाहर जाने को मजबूर होंगे। तो जो 2015 में 14-15 में बने हैं वो तो ज़्यादातर जो रहे होंगे उनमें अब उपयोग में नहीं होंगे, बहुत 20-30 परसेंट होंगे अगर वो सब सही बने हो तो। नंबर एक, 2016 भरने वाले होंगे 19 में, 2017 वाले 20 में भर जाएंगे, तब क्या होगा? और फिर वो दूसरी चीज़ों पे आते हैं। चूँकि ये सब हमने उसको संबद्ध नहीं किया है, जो ट्रीटमेंट प्लांट और सीवर, ये मल निकासी कहाँ होगी, इस काम को हमने नहीं लिया है। तो इससे जो मल कीचड़ पैदा हो रहा है उसके निकासी का तो कोई इंतज़ाम है नहीं। तो ये सारी ये व्यवस्था बनेगी, इस पे बजट गया होगा बहुत लंबा चौड़ा, बहुत पीठ ठोकी जाएगी, पुरस्कार हो जाएंगे, प्रचार हो जाएगा, और बाद में पाएंगे हम इसे दो तीन साल बाद स्टडीज़ में कि सब ख़त्म है। तो ये तब तक इसका कोई मतलब नहीं है। इन्होंने तो आंकड़ों सहित बताया है कि करीब चार लाख टन मल त्याग हमारे देश में होता है। और दो, एक और बड़ी समस्या है, इस सरकार के आने के बाद एक अजीब सी समस्या शुरू हो गई है कि बहुत सारे विभागों के अब आपको आंकड़े ही नहीं मिलते। जिन आंकड़ों पर ये रिपोर्ट बात कर रही है वो 2015 का है, 2015 के बाद इसके कोई आंकड़े ही नहीं आए। अब आंकड़े ना आने की स्थिति में अनुमान लगाने पड़ते हैं। तो 2015 से 2019 तक जो स्थिति है, उनका ये कहना है कि हमारे यहाँ दो सौ अड़तीस हज़ार दो सौ चौवन मिलियन लीटर प्रतिदिन सीवेज निकासी होती है, और हमारे पास जो पूरे देश में इसको सफाई की क्षमता है, यानी करीब हमारे पास चालीस हज़ार मिलियन लीटर प्रतिदिन का तो सीवेज था, लेकिन हमारे पास क्षमता कुल बारह हज़ार मिलियन लीटर की थी इसको सफाई करने की। और इसमें से क्या था, ये उन 2015 के हिसाब से जो अनुमान लगाया गया, अब ये संख्या बढ़ के बासठ हज़ार मिलियन लीटर हो चुकी है। लेकिन जो हमारा एसटीपी है, जो इसको सफाई करते हैं, उनकी जो क्षमता है वो क्षमता कुल अट्ठारह हज़ार उन्नीस हज़ार लीटर साफ करने की है। तो लगभग चालीस बयालीस हज़ार मिलियन लीटर हमारे यहाँ सीवेज छितर रहा है फिर मैदान में। और वही है, जब बरसात होती है, जैसे हुई है इस बरसात के सीजन में, तो ये सारा का सारा, चाहे आप उसे एक पिट में, छोटे पिट में रख के भर के फैलाएं या डिफरेंट खेतों में खुले में शौच जाके फैलाएं, काम दोनों का वही होना है कि चूंकि उनकी निकासी की व्यवस्था नहीं है तो वो अल्टीमेटली उसी सॉइल पर फैलना है, उससे फिर बाद में बीमारियां फैलनी हैं और उससे फिर बाद में वो सारे नुकसान होने हैं जिन नुकसानों को ख़त्म करने के लिए इस योजना को लिया गया था। तो ये सवाल लेना ये सरकार ने अभी तक नहीं बताया है, अभी तक न कोई योजना बनाई है। कहा जा रहा है कि हम प्लान टू लेने वाले हैं, प्लस लेने वाले हैं, स्वच्छ भारत अभियान में प्लस लेने वाले हैं, वो प्लस शायद इन सबको लेगा, लेकिन आज की तारीख में उसकी कोई उपलब्धता नहीं है। तो जो भी काम हमने 14 से लेके 14 मई में सरकार आ गई थी, इसने बाद में ले लिया था, या 15 से भी मान लें, 15, 16, 17, 18, 19 में किया है, 19 में हम ख़त्म करेंगे अभी तीन महीनों में। इस काम को अगर हमने, चूंकि हमने उससे नहीं जोड़ा है सीवेज वगैरह से और इनको सफाई करने वाले सिस्टम से, तो ये सब किया धरा आप ये मान लीजिए एक दो साल में नष्ट ही मिलेगा या उसी तरह से मिलेगा जैसा मिल रहा है। इसीलिए अभी भी जब आप ट्रेन में बैठ के यूपी, बिहार, राजस्थान, कहीं नहीं मध्य प्रदेश निकलेंगे तो आपको ट्रेन की पटरियों पर शौच करते हुए लोग अभी भी मिल जाएंगे और आपको तमाम गांवों में खुले में शौच करते हुए लोगों के दृश्य आज भी मिलेंगे। ये हमारी सच्चाई है, इसको हमें जानना चाहिए। ये आ, आ, मतलब तकलीफ़ है कि प्रधानमंत्री जी इसको इस तरह से नहीं लेंगे और प्रधानमंत्री जी तो यही मानेंगे कि उन्होंने एक बड़ा कारनामा कर दिया है। ये हमारी एक भीषण समस्या है और इससे जो हमारा पीने का पानी प्रभावित होता है, ये पूरे सिस्टम से हमारे देश की समस्या ही क्या थी कि पहले भी ये सब छितर जाता था हमारी सॉइल पर और वो फिर नीचे जाता था जहाँ पीने के पानी से मिल जाता था, उसमें अमीबा होता था, वो सबके पेट पूरे देश के ख़राब किए हुए हैं। हमारे यहाँ जब बाहर से कोई आता है तो उनकी किताबें लिखी रहती हैं, भारत में जाओ क्या क्या सावधानी बरतो, तो उसमें सबसे पहली बात यही लिखी हुई है सब किताबों में, दुनिया की किसी भाषा में हो, कि हिंदुस्तान का पानी बहुत ख़राब है, अमीबियासिस हो जाएगी, डिसेंट्री हो जाएगी, पेट ख़राब हो जाएगा, बीमारी हो जाएगी, इन्फेक्शन लेके आओगे, पानी मत पीना वहाँ का। तो बॉटल्ड वाटर पे आदमी जाता है, बॉइल्ड वाटर पे जाता है, किसी न किसी वाटर ट्रीटमेंट पे जाता है जो बाहर से आता है हर आदमी। तो ये सब जानकारी दुनिया को है और हमें भी है। तो सबसे पहले क्या ज़रूरी है कि हम जो अट्ठासी करोड़ लोग जिनको हम ये दावा कर दे रहे हैं कि हमने ग्यारह करोड़ शौचालय बना दिए और सब उसमें रेजिमेंटेड तरीके से चले गए, ये सच नहीं है। एक। नंबर दो, हमें बिल्कुल ये कोशिश करनी चाहिए कि हम इस पूरे सिस्टम को साथ साथ चलाएं, एक और शौचालय बने, शौचालय इस लायक बने कि उसमें पानी की व्यवस्था हो, उसके पिट में इतनी व्यवस्था हो कि वो कम से कम दस पंद्रह साल का मल इकट्ठा कर सके, और हमारे पास एक साइकिल हो कि तीन साल, पाँच साल, छः साल, सात साल में हम उसको निकाल सकें और उसको फिर खाली करके दे सकें। ये सब चीज़ें हमें साथ साथ लेनी होंगी। अभी तक ऐसी चीज़ सरकार की ओर से सामने नहीं आई है, इसलिए इस पूरे कारनामे पर शंका होना, जायज़ शंका होना स्वाभाविक है। और जैसा मैंने आपको बताया कि फेसबुक पे मुझे लोगों ने लिख के भेजा और आपने भी उसको देखा, तो प्रधानमंत्री जी अगर ये प्रोग्राम देखेंगे और मान लीजिए नहीं भी देखेंगे, आप लोग देख रहे हैं, तो जब हम इस पर अपनी प्रतिक्रिया करें तो इन तथ्यों को ध्यान में रखते हुए करें, तो मेरा ख्याल है कि हम वाकई, चूँकि ये बहुत ज़रूरी चीज़ है जो हो, जो होने की कोशिश की गई है, ये तो होना ही चाहिए, चूँकि हमारे यहाँ सबसे बड़ी समस्या स्त्रियों की है। भाई पुरुष तो फिर भी बेशर्मी से अपना कहीं दीवार के किनारे इधर उधर अपना निपटान कर लेता है, स्त्रियों के लिए तो यूरिनल तक की समस्या है। अभी एक अच्छा काम ये हुआ है कि गूगल ने इसको अपने गूगल मैप में और अपने सिस्टम में डाल दिया है, और इसको डालते ही इसी डेढ़ सौवें वर्ष के समारोहों के के दौर में एक प्रयोग तो दो सौ दो हज़ार सत्रह से कर रहा था, तो आप गूगल पे जाके भी गूगल मैप पे अब आप यूरिनल्स और टॉयलेट्स ढूंढ सकते हैं, और करीब ढाई लाख लोगों ने इसके आने के बाद इस सूचना का लाभ उठाने की कोशिश की है। तो हम भी आपको ये सूचना दे दे रहे हैं कि गूगल आपको, आप जहाँ हो और आपको अगर शौचालय तलाशना हो तो गूगल भी आपको इसमें मदद करेगा। ये एक डेवलपमेंट हुआ है, और इस उम्मीद के साथ कि सरकार इसको सिर्फ एक राजनीतिक फ़ायदे के लिए बनाया हुआ अभियान की जगह एक ऐसे अभियान में बदले जो अंतिम नतीजों तक पहुंचे, और हम हमारे लोगों की आबादी की जो बातचीत है, ज़्यादातर जगहों में एक तो सामंतवाद है हमारे बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इन सब हरियाणा वगैरह में। यहाँ क्या होता है कि जो भी स्कीम्स आती हैं, समाज का जो ताकतवर वर्ग है वो उनको पहले हड़प लेता है, और जो कमज़ोर तबका होता है वो जाति के आधार पर कमज़ोर किया हुआ तबका या आर्थिक आधार पर, हालांकि हमारे यहाँ दोनों गड्ढ-मड्ढ हैं, दोनों एक साथ साथ भी हैं, वो तबका इन चीज़ों से वंचित हो जाता है। हरियाणा के मुख्यमंत्री के गांव से उसी तबके ने रिपोर्ट की है, और हम आप जानते हैं अभी कुछ दिन पहले ही दो बच्चों को लिंच कर दिया गया था, मार दिया गया था एक गांव में, वो खुले में शौच कर रहे थे। उनके उन लोगों को उन शौचालयों में जाने की इजाज़त नहीं थी जो उनके हिसाब से बड़ी जात वाले लोगों ने अपने लिए बनाए थे। तो जहाँ सामाजिक स्थिति ऐसी है और योजनाएं इस तरह से नीचे पहुँच के खो जाती हैं, वहाँ इनको कुछ कुछ नहीं, काफ़ी व्यवस्थित और बेहतर ढंग से और बहुत सारे लोगों को समावेश करके बनाने की ज़रूरत है। और सबसे बड़ी बात है कि इनके आंकड़े वगैरह जो समाज के सामने आने चाहिए स्क्रूटनी के लिए, उनकी व्यवस्था को नष्ट करने की नहीं, उनको सामने लाने की ज़रूरत है। और जो भी इसके बारे में सूचनाएं देते हैं, भले ही आलोचनात्मक सूचनाएं हों, उनका उत्साह बढ़ाने की ज़रूरत है जिससे सच्चाई सामने आ सके। इन्हीं शब्दों के साथ मैं इस कार्यक्रम को यहीं ख़त्म करूंगा और आपसे फिर इस अनुरोध के साथ कि आप हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स को पसंद करते रहें, हमारे यूट्यूब अकाउंट को लाइक करके अपनी मदद करें, जिससे हमारी शक्ति बढ़े इस तरह के कार्यक्रमों को आप तक पहुंचाने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।